हेलो यहां पर बिलिस ओस का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है जिसे फिलाल में कुछ टाइम से यूज कर रहा हूं और इस अपडेट में काफी कुछ चीज़े जो इंप्रूट की गई है वैसे वे शुरू सही है जो हमारा जो बिलिस रोम है काफी फास्टेट्स और इंप्र यहां पर इंड़ाइट इन बेस्ट रोम है यह और साथ है यहां पर इनिमेशन आपको डिफ्रेंट इसनी को मिलेगा क्योंकि मैंने हरे इक टाल सूपर अलग अनिमेशन सेट किया है तो जस्ट लाइक मिवाइपर वाली फिलिंग आपको मिलने वाली है फाइब मार्स का यह जहां पर आपको जो ऑफिशल देहनी को मिलता है और फाइब अपरेल का यह पब्लिस डेट है और साथ ही साथ यह काफी ज़्यादा अस्टेवल हो गया है तो आपको काफी ज़्यादा है जो मज़ाने माला इसे यूज करके वह यह पर सिस्टम क्यों आते हैं ता आपको इस हटिक फीड़ बैक में काफी अच्छा कासा इंप्रूमेंट किया गया है तो काफी बेटर फीड है जो मिलने वाला है फिंगरपींट शुरू साही है काफी फास्ट रहा है तो अभी भी आपको जो काफी फास्ट देखनी को मिलेगा ता आप अगर वन टाइम में टाइप क आपको यहां पर मिलता है जो कि security प्रफसके लिए better है sound के profile पर आते हैं यहां पर वही सारे options आपको देहनी को मिल जाता है MI sound enhancer तो provide नहीं किया गया है लेकिन audio effects यहां पर आपको मिलता है साथ से advanced control भी provide किया गया है जिसका आप full benefit ले सकते हो वहीं पर यहां पर जो इसका net safety है fully pass मिलता है और play store भी certified है यानि आप banking का अगर यूज करना चाहते हो इस room के उपर तो easily यूज कर पागए by default simple ओला camera दिया गया है बट आप gcam यहां पर यूज कर सकते हो no doubt वहीं पर untuto के को बात की जाए तो by default जो के रनेल है उसके उपर ठीक ठाक आपको untuto score मिला है जहां पर पपजी प्ली कर सकते हो gaming भी कर सकते हो बैटरी भी आपको मिल जाता है लेकिन आपको और ज्यादा improve करना है तब ethereal के यूज कर सकते हो क्योंकि वह battery wise और gaming wise काफी better रहता है but by default जो है उससे आप काम सला सकते हो या फिर चेंज भी कर सकते हो बैट्टी की details पर आते हैं तो यहां पर smart charging वागर आपको प्रॉइट किया गया है जहां सब सेट कर पावे कि कितना चार्ट होना चाहिए कितना रूप जाना चाहिए और यहां पर power saving and performance वाला भी option देखने गए जो की काफी जादा है जो बहतर लगते हैं वहाँ पर फॉन्ट हो गए रहा और colors हो गए रहा आप खुद से decide कर सकते हो या फिर manually control भी आप इसे कर सकते हो वहाँ पर माते हैं इसके मोर के उपर तो आपको देहनी को मिल जाता है इसका मोर जहां पर battery aggressive वगर दिया गया है फुल रिकॉर्ड यहां पर दिखाएगा कि भी नया चेंज है जो इसके अंदर हमें देखनी को मिला है बैक्टिक के पार पर पहले से कभी नहीं आता था बड़ यहां पर चेंज किया गया है जो यहां पर आपको जो मिल जाए कुछ इस तरीके का जहां पर यह उठाया गया है इसके अनिमेशन वगड़ा एंडॉयड आर्स है यानि 11 से लिया गया है तो यहां पर 60fps और यहां पर देखने को मिल जाता है 24 Mbps का अपको देखने को मिलता है और यहां पर टर्च का भी ऑप्शन दिखाई देता है और यहां पर आप इंटरनल कर सकते हो भी माइक्रो कर कर सकते हो तो फूल बेनिफिट आपको स्क्रीन रिकॉर्डर में भी देखने को मिलता है यहां पर नोटिकेशन की पैनल की बात करें तो यहां पर बहुत सारे कॉस्टमाइशन एड किये गए हैं जैसे कि आप तेक सब्सक्राइब करना यहां पर टाइमिंग है एंड्स अप कर सकते हो कॉलिंग के टाइम पर तो बहुत अच्छा खासा उप्सन दिया गया है वह पर नोटिकेशन की सेटिंग्स के अलावा हम टाइलर पर आते हैं तो टाइलर पर आपको जो स्क्रीन रिकॉर्डर भी मिलता है स्मार्ट मूड भी मिल जाता है और सासे फोन बुक का भी और यहां पर प्रॉक्सिमेटी का भी ऑप्सन देहने को मिल जाते हैं यानि कॉलिंग से रिलेटर बहुत सारे अच्छे खासे कश्टमाइशन और फीचर्स आपको यहां पर प्रवाइड किया गया है यह अनिमेशन के टाइल को मैंने हर एक टाइल को एनिमेट किया है जिसक आपको मिल जाता है तो इसे जो भी आप पपसंद आता आता अफिक्नाइब 하지 कर सकते हो एंजे काफी जाता सही लगा और पहले कुछ यूजर्स को जो Gcam से regarding problem राई थी उसमें problem को fix कर दिया गया है और double tap भी problem कर रहा था कभी को किसी किसी के लिए यहां पर double tap यह जो improve कर दिया गया है तो यह room काफी जादा stable और काफी जादा features को carry करने लग गया है तो आप इसे simply compare कर सकते हो हवोग OS के साथ क्योंकि हवोग को इसमें भी same customization मिलता है और इसमें भी same आपको मिलने लग गया है तो आप मुझे बताना है कि इसे customization आपको कैसे लगे और इसका जो fingerprint response तो मुझे सुरू से ही पसंद आ जाया है और अब भी है जो काफी better रहता है बाके दर रोंसके comparing में और battery details जितने भी उज़े स्यूज कर रहे है उसके साथ से मुझे काफी जाए जो better लगा है तो आप इसे daily life में जो use कर सकते हो अगर आप चाहते हो better performance, customization और stability तो आज के लिए इतने ही guys वीडियो पसंद आई तक लाइक जिरूर करे और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुर नह भूले तो मिलते हैं निक्स वीडियो में तब तक लिए बाबाई Oxygen OS और Hydrogen OS का रिव्यू प्रवाइड किया गया है को फस्पेट आपने वाचिन के तो वाचिकर लेना